अगर आपको मेरी ये वीडियो पिसान दाए तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल स्टाइल एंड भाई एंड क्लिक दबल आइकन फॉस्टी तो वाई वीडियो आज मैं रागलें ड्रेस बनाऊंगी रागलें ड्रेस बनाने के लिए हमें आम शर्ट से ज्यादा चाहिए होगा क्योंकि इसमें रफल डालेंगे फाउप टाइप बनेगा ठीक है और अगर आप इसको तॉप शॉट बनाना चाहें सोच ना सकते हैं लोंस गुंति में तो रुक्षि पैसा चाहिका और ठीक काहिए अ कि लेट है वो हम हिप्स के हिसाब से रखेंगे, हिप्स जो हैं वो 42 इंच हैं, तो उसका जो हाफ होगा वो 21 होगा, वो 21 का भी हाफ हम करेंगे तो, 10.5 होगा, 10.5 हमने ये लिया, ठीक है, और 4 इंच हम कपड़ा ज्यादा लेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें कपड़ा ज्यादा यूज होगा, ठीक है, इसमें 4 इंच लिया, 1, 2, 3, 4, 5, और 1 इंच सब एक्स्ट्रा बेलाते हैं, जो कि इसकी स्टिच लिया जाएंगे, अब मैं ये सारा कपड़ा जाएंगे, काट लूँगी, कटिंग करूँगी, मैं, अब हम ड्राप्टिंग करेंगे, सबसे पहले हम शोल्डर की मेरमेंट करूँगी, मैं शोल्डर जो है, वो 15 इंच है, तो 15 का जो हाफ है, वो 7.5 होगा, इसमें हम वन प्लस, हाफ प्लस कर देंगे, तो 18 हो होगा, 8 इंच हम आर्म होल लेंगे, शोल्डर यहां से, 8 इंच लेंगे, है, शोल्डर जोटेंगे, करें शोल्डर का टार जा नर्म होगा, यहां से, शोल्डर चेट्टु है, वो 38 इंच यहां réfl़का है, 38 38 का 19 हाफ है ठीक है और 19 का हाफ है और हम देंड़ 9.5 9.5 है और 2 इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे यहांसे 2 इंच एक्स्ट्रा यहां तक एक्स्ट्रा लेंगे नेक हम 3 इंच लेंगे 1.5 इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे ठीक है और जो इसकी जो लेंच है वो 6 इंच है तो 6 इंच से हम 2 इंच एक्स्ट्रा लेंगे यह टींच हो जाएगे जड़ा अब हम घले को शेव देंगे अवज हो ज्ज़ की जो झाएगे यह जड़ सम्ट्रा लेंगे यहाँ सट्ट्रा लेंगे और अब हम यह इसका जो आर्म हॉल है इसकी शेप देंगे अब यहां से मैं दो इंच का जो खटा दो छो रहे हैं और यहां पर मैं इस तरह से निशान लगा हूंगे और यह जो हमारी जो कुटिंग लाइन है चेस्ट से यहां पर हम यह रखेंगे और इसकी निशान लगा भी जो दालेंगे स्लांट शेप में कि अबाइगे अ अब अब अ गया कि अ चुर्ण शकर सकते हैं और दो इंच का भी छोड़ सकते हैं यहां से फोल सिवन पुतिन लाइन है यह एक्स्टा कपड़ हम यहां से छोड़ देंगे हम इसकी कटिंग करोंगी और सिधा कपड़ कट देंगे हम इसकी कटिंग करोंगी यहां से गिला जो यह शाल लगाया है कट्टिंगा तेका रजुना से काप्टिंगे अब मैं बाजू लोगी बाजू जो है वह नाइंटीन इंच है तो नाइंटीन में मैंने फॉर फॉर अनहाफ प्लस किये जब हम बाजू इसके नीचे रखें यह तो फॉर इंच जो है वह इसके नीचे आ जाएगा ठीक है यह इतना है और यह कपड़ा काम है तो इसमें हम थोड़ा सा जाए पीस डालेंगे ताके यहां से बाजू की जो लेंथ है वह ज्यादा हो जाए दोना तरफ से यह यहां से पीस तर लेगा पीस लगाएंगे पिर बाद में बाजू की कटिंग करेंगे यह बाजू है यह बाजू है ठीक है और टोटल नाइन एंफ पिंच इसकी विट्ट है और ट्टी त्री एंफ पिंच इसकी लेंट है अब हम इस बाजू को इस तरह से कर YEं यह भास कि आए कर्स्टा यह बात्षी Sum पर के की इस फ्हूं जी इस प्यूंत्र विट्टी ओर इंच तक यह तोटल इसकी लंटर चुह हो 10 इंच बन रही है तो यहां प्याबने पर समगमांगी प्तिंप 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 इस अब्रीज अब्रीचा है यह वली जो कटी है, बस हम यह वली कटिंग करेंगे, यह बाजू कटी है, ठीक है, अब हम इसको खोलेंगे, यह जो मैंने शार्ट काटी है, वह मैं इस तरह से मैंने रख दी है, ठीक है, और यह जो बाजू वारी साड़ा इधर और वह दूसरी साड़ दूनों पर बाजू लगाएंगे, अब मैं इस पर बाजू लखूंगी, इस तरह से यह विजिबल होगा, अब मैं यह वली जो, जिस तरह से इसको साथ मैंने अटैच किया, यहां से मैं इसकी स्लाई लगाऊंगी, सबसे मैं पहले मैं इसको पिन अप कर लूगे, अबसे, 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 अब मेस्तरा, यह मैस के चारो साड़ पे सलाई लगाऊंगी टीक है और फिर उसमें इल्स्टिक डालेंगे यही क्रॉस पड्टी हम बाजुओं पे भी लगाएंगे और कमर पे लगाएंगे चलिए सबसे पहले मैं इसकी जो डॉस पड्टी है यह मिले पे लगाते हैं यहां से इसको मैं इसको इसको पॉल्ड करूंगी और इसको इसको पर स्लाइड बहें है यहां से इसतरह फॉल्ड करके यहां पर च्छला लगाएंगी इसके लिए पर यहां पर शट्क दाएंगे इस तरह से कियां से मैंने डबल स्लाई लगाई है क्या आँ को यहां से अब हम फॉल्ड करेंगे इतना इस तरह से फॉल्ट करेंगे तिक है और यहां मेने डबल सलाई लगाई है ताकि यहां पर जब इसके रफजा है तो यह खुबसुरत लगे और यहां से यह मीने जगा चोड़ी है यहां से हम इनास्टिक डालेंगे और फिर बाब में यहां पे इस तरह से चलाई लगा देंगे आपको जितना है एलास्टिक रखवायर डाप उतना नहेंगे और बाकी में काड़ दूंगे और यहां पे हम स्टिक्च लगा लेंगे यह देखे इसके शबड़ा हूंगे दोनर तरब से हैंद्धाक से चțiयार आपको दूनर तरब से डीपम यहां यहांद्धा देखे दोरा तरफ से सलाई लगाने के बाद मैं बाजूं पे भी इलास्टिक डालने के लिए जो पट्टी है वो मैं यहां पे लगाऊंगे मैंने इसको इल्टा कर दिया अब मैं इसके उल्टी तरफ से यहां से इस पे बी पट्टी लगाऊंगी ठीक है और फिर इसमें इसमें बाज फ़ाइं मैं इसके बाजु में भी यश्यलास्टिक डाल दिय। डालें के लिये इसी तरह एकिता कि में कमर में पट्टी लगाने के लिए मैं इसके मेर्मेंट करने होगी जैसे कि ये कमर है इतने फास्टे से हम लगा लेते हैं कि मैं निशान लगाऊंगी इंग्यां भी मैं 10 इंच कर गाप लोंगी इतने फास्टे अब इसमें हम इलास्टिक डालेंगे अब इसमें हम इलास्टिक डालेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अची लगे तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक शेयर एंड कॉमेंट्स जरूर कीजिए अचको तके हमारी होसला अबज़ाई होती रहे टेक कियर लाफेज अच्छार व्हाइस झाल झाल